Hello everyone and once again welcome to WsCube Tech, myself Umar Tazkeer. Guys, last के वीडियो में हम लोगों ने कुछ ऐसी टेक्निक्स को देखा था जो हमारी SEO की Black Hat Techniques होती है और इनको हमें बेसिकली अवॉइड करना है। और मेरा जो यहाँ पर बताने का मतलब है, इसका मतलब ये नहीं कि आप इस चीज को फॉलो करो, ये केवल और केवल एजुकेशनल पर्पस से है। कभी भी हम Black Hat SEO के लिए आपको इनकरेज नहीं करेंगे। इसीलिए जो आप देख रहे हो ना टॉपिक मिस्टेक्स हैं, ये कि जो मिस्टेक्स आप करते हैं Black Hat SEO कर देते हैं वो अवॉइड करना। ये मत समझो कि मैं आपको इस चीज के लिए इनकरेज कर रहा हूँ या गाइड कर रहा हूँ कि ये भी तरीके होते हैं, आप इनसे भी SEO कर सकते हो। नहीं, ये चीजें करनी नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग। लास्ट के वीडियो में चार पांच टेक्निक्स हम लोगों ने देखी थी। अभी हम बात करते हैं यहाँ पर कि और कौन-कौन सी ब्लैक हैट मिस्टेक्स होती हैं जो हमें नहीं करनी, which is typo squatting. Typo squatting या यूआरएल हाईजैकिंग, इसका क्या मतलब होता है? बहुत सी, बहुत आजकल तो बहुत ज्यादा आप लोगों ने भी एक्सपीरियंस किया होगा अगर आप वेब ब्राउज करते हैं तो। फॉर एग्जाम्पल जैसे फ्लिपकार्ट, फ्लिपकार्ट डॉट कॉम है, तो इसका दूसरे नाम से आप देखते होंगे F L U P K A R T dot com, कुछ इस तरीके से आपको दिख जाता होगा, या Flipkart India dot C O dot in, anything, ठीक है। मतलब उसी से मिलता जुलता जो यूआरएल है वो यूज करते हैं। This is basically URL hijacking. This is again SEO, black hat SEO technique, क्योंकि इसके बेसिस पे आप जो फ्लिपकार्ट के ओरिजिनल यूजर्स हैं उनको आप अपनी वेबसाइट के ऊपर लाना चाहते हो, तो ये चीज ठीक नहीं है। कई बार ये ऐसे भी होता है, कई बार इसको बहुत सारी जो गवर्नमेंट की वेबसाइट्स होती हैं उन, उन, उनको, उनका यूआरएल हाईजैक करके जो यूजर्स हैं उनको डिसीव करने की कोशिश करी जाती है। जैसे आ, कोई भी अगर हम मान लेते हैं कि कोई भी गवर्नमेंट की आ, वेबसाइट है, जैसे मैं मान लेता हूं यूपी रिजल्ट्स, यूपी रिजल्ट्स डॉट जी ओ वी डॉट इन या UP results dot N I C dot in, ये कोई वेबसाइट्स हैं जो गवर्नमेंट की वेबसाइट हैं। तो अ, लोग क्या करते हैं, स्पैमर्स क्या करते हैं, वो इसी से मिलता जुलता नाम ले लेंगे, जैसे यूपी रिजल्ट्स डबल एस यहाँ पर लगा देंगे और यहाँ पर डॉट अगर इन्हें जी ओ वी डॉट इन नहीं मिल रहा है तो यहाँ पर वो सी ओ डॉट इन लगा देंगे। तो ये सारी जो चीजें आप देख रहे हैं, this all comes under typo squatting और यूआरएल हाईजैकिंग। उसके बाद बेट एंड स्विच और पेज स्वैपिंग, इसका क्या मतलब होता है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल आपने एक वेब पेज बनाया, आपने एक वेब पेज बनाया और इसको आपने किसी स्पेसिफिक कीवर्ड के ऊपर रैंक किया। जब आपने कुछ, किसी स्पेसिफिक कीवर्ड के ऊपर रैंक किया तो होगा क्या कि भाई डेफिनेट, डेफिनेट बात है कि यहाँ पर जिस कीवर्ड के ऊपर आप रैंक करना चाह रहे हैं उसी से रिलेटेड यहाँ पर पूरा कंटेंट होगा। अब ये पेज आपका रैंक हो गया, इंडेक्स हो गया, रैंक हो गया, सारी चीजें ठीक चल रही हैं। अब आपने इसके कंटेंट को थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया, तो ये जो है रैंक किसी दूसरे कीवर्ड के ऊपर हो रहा है और यहाँ पे कंटेंट कुछ और है। हो सकता है आपके आ, किसी तरीके से आप यूजर को डिसीव करना चाहते हो दूसरे कंटेंट पे, तो वो सारी चीजें आपने यहाँ पर कर दी। This is basically called as page swapping, ये पेज स्वैपिंग है। फिर थर्ड जो यहाँ पर SEO, Black Hat SEO की टेक्निक है, that is spammy footer links. बहुत सारे लोग जो बहुत सारी कीवर्ड्स वगैरह को यूज करके, बहुत एंकर टेक्स्ट को यूज करके, कीवर्ड स्टफिंग करके वो बहुत सारे फुटर लिंक्स क्रिएट कर देते हैं। Then again this is Also a black hat SEO technique. Mirroring a website, अब ये तो बड़ी ही अजीब चीज है कि पूरी पूरी वेबसाइट को ही मिरर कर देते हैं, यानी कि बहुत सारे ऐसे टूल्स होते हैं जिनसे कि पूरी की पूरी वेबसाइट को मिरर कर देंगे और उसको दूसरे डोमेन के ऊपर लाइव कर देंगे, ठीक है। तो किसी दूसरे के पूरे का पूरा कंटेंट एक दूसरे डोमेन के ऊपर लाइव कर दिया गया। This is again a black hat SEO technique. Then negative SEO. अब निगेटिव SEO क्या होता है? निगेटिव SEO का मतलब है कि आप अपने कॉम्पिटिटर की पॉजिटिव इमेज को किसी तरीके से निगेटिव कर रहे हैं, ठीक है। उसके लिए आप निगेटिव कमेंट्स कर रहे हैं या उसकी अगर गूगल माई बिजनेस के ऊपर प्रोफाइल है तो वहां पर आप निगेटिव रेटिंग्स दे रहे हैं। ये सारी चीजें भी कि भाई अगर आप अपने कॉम्पिटिटर को अनएथिकल वे से जो है वो बीट कर रहे हैं, बेसिकली आप बीट करें तो आप उसको अपने जो आपके SEO एफर्ट्स हैं उससे बीट करें। अगर वो फर्स्ट पोजीशन पर रैंक कर रहा है तो आप अपने कंटेंट को और स्ट्रॉन्ग करें, आप अपने जो SEO की स्ट्रेटजीज हैं उनको और स्ट्रॉन्ग करें, उसके ऊपर मेहनत करके, अपने ब्लॉग वेबसाइट के ऊपर मेहनत करके आप उसको बीट करें। अनएथिकल वे से अगर आप जो है SEO कर रहे हैं अपने कॉम्पिटिटर को बीट करने के लिए, then that is basically called as negative SEO. तो मैं फिर से एक बार याद दिला दूं कि ये केवल एजुकेशनल पर्पस के लिए है, यहां पर केवल मैं आपको बता रहा हूं कि ऐसे लोग करते हैं या करते थे। बहुत सारी चीजों को गूगल के एल्गोरिदम ने अब पकड़ लिया है, तो अगर आप ऐसा करते हैं तो आपकी वेबसाइट या तो SERP से बाहर फेंक दी जाएगी या फिर वो कभी दोबारा रैंक ही नहीं हो पाएगी। तो ये सारी चीजें गूगल ने इन सारी चीजों को पकड़ लिया और आपको इनको करना नहीं है, केवल आप समझ लें कि ये सारी चीजें होती हैं। और अगर आपको कोई बता रहा है कि आप ये कर सकते हैं, ये कर सकते हैं, तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये एक black hat SEO technique है। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.